किसान भाइयों, मेरे हाथ में जो आप दवा देख रहे हैं ये इतना महंगा है कि आप अगर आप सुन लेंगे तो इसको स्प्रे ही नहीं करेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी कई किसान इसको इस्तेमाल करते हैं, इसका आपके अपने फसलों में प्रयोग भी करते हैं। मैंने भी अपने फसलों में इसका इस्तेमाल किया, इसका प्रयोग किया है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है, इसीलिए मैं इसके बारे में वीडियो बना रहा हूँ। ये जो दवा है इसका नाम है डेलीगेट। आप जो सामान्य कीटनाशक इस्तेमाल करते हैं उसका एक टंकी में 30 से 40 रुपये खर्च आता है, लेकिन अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो एक टंकी आपका 200 रुपये का खर्च आता है, मतलब सीधा 4 से 5 गुना खर्च आपका बढ़ जाता है। फिर भी इसका इस्तेमाल करते हैं, क्यों इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में वीडियो आपको बताऊंगा। ये जो दवा है कौन सा कंपनी का है, इसमें कौन सा केमिकल पाया जाता है, इसका मोड ऑफ एक्शन क्या है, किस तरह से आपके फसलों में कीट का नियंत्रण करता है, कौन कौन से फसल में का स्प्रे कर सकते हैं, फसल की किस अवस्था में स्प्रे कर सकते हैं, साथ ही साथ यह किस किस कीट को नियंत्रण करता है, इसी तरह का तमाम जानकारी मैं आपको वीडियो में देने वाला हूं। इसीलिए अगर आप खेती करते हैं, खासकर सब्जी खेती करते हैं, तो आप कीट नियंत्रण करते करते हार मान जा रहे हैं और नियंत्रण नहीं होता है, तो आप वीडियो को जरूर देखिए। वीडियो देख के आप समझ जाएंगे कि इस दवा का क्यों स्प्रे करते हैं और इससे फायदा क्या है आपको। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं Kisan Office. तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो दवा है इसमें क्या पाया जाता है। देखिए इसमें जो केमिकल पाया जाता है उसके पहले मैं आपको बता दूं, जो दवा है यह डाउ कंपनी का, देखिए Dow agro science, Dow agro science का यह दवा है डेलीगेट। ये जो दवा है इसमें जो केमिकल पाया जाता है, केमिकल का नाम है आपका spinetorum ग्यारह प्रतिशत, ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत W W S C, spinetoram ग्यारह दशमलव सात प्रतिशत डब्ल्यू डब्ल्यू एस सी। ये जो दवा है इसका अगर हम मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो यह जब आप इसको स्प्रे करते हैं तो यह क्या करता है कि सीधा कीट के संपर्क में आता है और कीट के बॉडी में जाने के बाद क्या करता है कि उसका न्यूरल सिस्टम को, मतलब उसका नर्वस सिस्टम को ही डिस्टर्ब कर देता है, जिस कारण से क्या होता है कीट खाना पीना छोड़ देता है और चलना छोड़ देता है। उसके बाद धीरे से यह कीट भूखे रह के मर जाता है। तो इस प्रकार से यह दवा कार्य करता है। अब हम बात करते हैं कि यह दवा किस किस फसल में इसको स्प्रे कर सकते हैं। देखिए खासकर लगभग सभी प्रकार के फसलों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे धान हो गया, मक्का हो गया, गन्ना हो गया, कपास हो गया, सोयाबीन हो गया, सब्जी वर्गीय लगभग सभी प्रकार के फसल में इसका स्प्रे करते हैं। ये जो दवा है यह किस किस कीट को नियंत्रण करता है, मुख्य रूप से इस दवा का इस्तेमाल, चाहे इस दवा का खोज किया गया था आपको लेपिडोप्टेरा कीट के। लेपिडोप्टेरा कीट का मतलब था जो कि कैटरपिलर होता है, जो ऐसे करके चलता है, जिसको आप सूड़ी बोलते हैं, वैसे कीट को यह बहुत ही जल्दी नियंत्रण करता है। लेकिन उसके साथ ही साथ क्या होता है, जैसे कि कई प्रकार, खासकर देखिए खीरा में लीफ माइनर हो गया, लीफ माइनर को नियंत्रण करता है। आपका थ्रिप्स हो गया, थ्रिप्स को भी नियंत्रण करता है। मतलब आप मान लीजिए सीधा चूसा कीट को भी नियंत्रण करेगा और साथ ही साथ आपका काटने चबाने वाले कीट को भी यह दवा नियंत्रण करता है।
अब किस अवस्था में, फसल के किस अवस्था में आप इसको स्प्रे कर सकते हैं? फसल का छोटा से लेके बड़ा, मतलब सभी प्रकार के अवस्था अवस्था में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। फसलों में कब स्प्रे करना चाहिए, सुबह या शाम? इसका रिकमेंडेशन जो किया जाता है वैज्ञानिकों द्वारा, शाम का समय सबसे अच्छा रहता है, जबकि हवा ना चले। जैसे दिन ढलने को होगा उसी समय अगर स्प्रे करते हैं तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। देखिए मेरे पास जो ये दवा है 180 एम एल का है, इसमें जो प्राइस लिखा हुआ देखिए छब्बीस सौ छियालीस रुपया। तो ये हो गया आपका एम आर पी होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस। तो छब्बीस सौ छब्बीस रुपया तो छब्बीस सौ छियालीस रुपया तो नहीं लगता है। इसका हमने मार्केट से लिया है बाईस सौ रुपया में। कहीं कहीं हो सकता है कम भी हो, कहीं ज़्यादा भी हो, तो आप अपने अनुसार देख लीजिए कि कितना रेट में यह दवा आपको मिल जाता है। अब बात करते हैं असर। इस दवा को अगर आप एक बार स्प्रे कर देते हैं तो लगभग लगभग आप 20 दिन के लिए बिल्कुल फुर्सत रहिए, आपको किसी प्रकार का कोई कीट उसमें आपके फसलों में नहीं लगेगा, चाहे वो चूसक कीट हो या फिर काटने चबाने वाला कीट हो। किसान भाइयों, ये दवा इतना महंगा है कि हम इसको एक एक बूंद हमारे लिए बहुत ही महंगा है, इसीलिए इसका जो डोज है वो परफेक्ट डोज होना चाहिए और उसका अच्छा रिजल्ट भी मिलना चाहिए। तो ये जो दवा है आपका डेलीगेट, इसका डोज अगर हम देखते हैं तो एक लीटर पानी में आप एक एम एल दवा मिलाइए, उससे ज़्यादा मिलाने की आवश्यकता नहीं है। अगर पौधा आपका छोटा है तो उसमें आप zero point six M L दवा भी मिला सकते हैं, मतलब पंद्रह लीटर जो टंकी है उसमें आप नौ ग्राम या तो मतलब नौ एम एल या दस एम एल दवा मिला के भी स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन एक लीटर में एक एम एल से दवा ज़्यादा ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत नहीं है, उतना में आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। दोस्तों ये जो डेलीगेट है, आप इसके साथ कौन कौन सा दवा मिला के आप स्प्रे कर सकते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण है। देखिए मैंने जो किसान लगभग आगे जो किसान खेती करते हैं उन लोग इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं का सुन के मैं इस्तेमाल किया था। ये मेरे पास है पॉलिश, जिसमें कि आपका एक घराड़ा कंपनी का दवा है, फिप्रोनिल और इमिडाक्लोप्रिड पाया जाता है, इसको मिला के स्प्रे कर दिया ताकि क्या होता है कि थोड़ा प्रभावी ढंग से आपके फसलों को सुरक्षित करता है, जो लंबे समय तक पंद्रह से बीस दिन तक आप निश्चित रह सकते हैं। तो अगर कोई दवा इसमें आप मिलाना चाहते हैं साथ में, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए कि आप एक बर्तन लीजिए, बर्तन में एक लीटर पानी लीजिए और उसमें आपको इसको एक एम एल दवा मिला लीजिए। और इसका जो डोज है, मान लीजिए एक ग्राम, एक ग्राम है तो आधा ग्राम दवा है, उसको मिला लीजिए। मिला कर आप अच्छे से घोल लीजिए। अगर वह घोल नहीं फटता है तो समझिए कि सक्सेस है, दवा फसलों में इस्तेमाल कर सकता है। अगर फट जाता है तो आप बिल्कुल स्प्रे नहीं कीजिए। इस तरह से आप प्रयोग करके फसलों में इस कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए बहुत ही महंगा कीटनाशक था, इसका डोज भी बहुत ही कम है, रिजल्ट भी बहुत ही ज़बरदस्त है। जैसे कि मैं आपको बताया था कि इसका इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्या फ़ायदा इसका इस्तेमाल करने, उसके बारे में आपको बता रहा हूँ कि आप, आप कोई insecticide ले लीजिए, चालीस रुपये टंकी है, उसको आप लेबर से स्प्रे करवा रहे हैं तो एक टंकी लगभग तीस रुपया खर्चा जाता है। तो स्प्रे करवा रहे हैं तो एक टंकी आपका सत्तर रुपये खर्च आ रहा है और एक एकड़ में दस टंकी स्प्रे करवा दिए तो आपका सात सौ रुपये खर्च हो गया। एक बार दिए, एक हफ्ता में फिर एक बार दिए, मतलब पंद्रह दिन के अंतराल में आप कम से कम तीन से चार बार दवा का इस्तेमाल कर दिए तो तीन हज़ार का खर्च हो गया। वहीं आप इसको एक बार इस्तेमाल कीजिए दो सौ रुपया और स्प्रे करने में तीस रुपया, दो सौ तीस रुपया। तो पंद्रह दिन में आपका दो सौ तीस रुपया मतलब दो हज़ार में आपका पूरा फसल सुरक्षित हो जाएगा। तो जहाँ तीन हज़ार खर्चा हो रहा था, समय लग रहा था और रिजल्ट नहीं मिल रहा, तो वहाँ पर दो हज़ार खर्च करते हैं तो आपको रिजल्ट भी मिल जाता है। इसीलिए मैं बताता था इस दवा का इस्तेमाल करना फ़ायदा है, महंगा है करके आप बिल्कुल नहीं डरिए। और मैं खास बात इस दवा का कोई प्रचार नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑलरेडी वीडियो बनाता हूँ और अपने खेती भी करता हूँ, तो उपयोग करके मैं आपको बता रहा हूँ कि दवा अच्छा है या बुरा है। आप अपने हिसाब से समझ के इस्तेमाल कर सकते हैं, दवा इस्तेमाल करना चाहिए या तो नहीं करना चाहिए। तो चलिए इसी तरह का वीडियो लेकर फिर से आपसे मिलता रहूँगा, तब तक के नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।